Hello everybody, welcome to Magnet Brain. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brain एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board के fully organized courses with daily practice paper. और हमारे यहाँ E-books and E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। और आज हम geography social science class 9 का chapter 1 India size and location पढ़ने वाले हैं। India size and location chapter है हमारा। इसमें हम क्या-क्या देखेंगे, एक ब्रीफ Introduction देखेंगे हमारे प्यारे भारत के बारे में और इंडिया का क्या लोकेशन है। अरे आपसे कोई पूछे अगर इंडिया कहाँ लोकेट करता है तो क्या आप ये बोलेंगे चाइना के साइड में है, पाकिस्तान के साइड में है, या मालदीव्स या श्रीलंका से थोड़ा सा ऊपर है? नहीं ना, इंडिया की एक एग्जैक्ट लोकेशन होगी। तो वो हम जानेंगे इस चैप्टर में कि इंडिया की एग्जैक्ट लोकेशन हम कैसे बता सकते हैं। तो एक ब्रीफ Introduction और इंडिया की लोकेशन के बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले एक ब्रीफ Introduction देखते हैं हम इंडिया के बारे में। तो India is one of the ancient civilization in the world. India is one of the ancient civilization in the world. देखिए, वो वर्ल्ड की जितनी भी पुरानी सिविलाइजेशन है, एंशिएंट सिविलाइजेशन है, उनमें से एक का पार्ट है हमारा प्यारा भारत। तो एंशिएंट सिविलाइजेशन, वैसे तो बहुत सारी सिविलाइजेशन है, पर फोर मेजर एंशिएंट सिविलाइजेशन की अगर हम बात करें तो सबसे पुरानी है मेसोपोटामिया, राइट। फिर है हमारी इजिप्शियन, सबसे ओल्डेस्ट तो ये वाली है मेसोपोटामिया, राइट, इजिप्शियन सिविलाइजेशन। फिर है हमारी चाइनीज एंड इंडस वैली। ये फोर जो है एंशिएंट सिविलाइजेशन है। सबसे पुरानी मेसोपोटामिया है, Egyptian, Chinese and Indus valley भी जो है हमारी ओल्ड सिविलाइजेशन है, Chinese civilization and Indus valley civilization. तो अगर हम लोग बात करें इंडिया जो पार्ट है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट है, राइट right? आपसे कोई पूछे कि one of the ancient civilization कौन सी सिविलाइजेशन का हम पार्ट है, तो हम इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट हैं। तो ये one of the ancient civilization जो है, मतलब कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट है India. India has moved forward displaying remarkable progress in the field of agriculture, industry, technology and overall economic development. अगर हम लोग बात करें, इंडिया ने सारे डायमेंशन में जो है बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस की है, राइट। अगर हम बात करें हर फील्ड में इंडिया ने प्रोग्रेस किया। 1947 में जब हम आज़ाद हो गए थे, अब से लेके इतना ज़्यादा अब तक जो चेंजेस देखे जाएं, भाई हम चांद पर पहुंच गए हैं, समझ रहे हैं आप। तो इंडिया ने हर फेज में एग्रीकल्चर हो चाहे इंडस्ट्री हो आपकी टेक्नोलॉजी, हर फील्ड में जो है प्रोग्रेस की है। Okay, India has also contributed significantly, हमने वर्ल्ड हिस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। ओके, तो इस तरीके से जो है ये इंडिया का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था। अब हमारा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आज का, इंडिया की जो लोकेशन है वो क्या है, right. India is a vast country, India एक बहुत बड़ी कंट्री है। देखिए आपसे अगर पूछा जाए कि आपके घर की लोकेशन क्या है, अभी तो आजकल आप गूगल मैप से भेज देते हैं फटाफट लोकेट करके, राइट। अगर आपसे पूछे, हम लैंडमार्क बताते हैं, हमारा एक घर का प्रॉपर एड्रेस होता है, हम एड्रेस बताते हैं भाई ये वाली स्ट्रीट है, E thirty seven oblique this is our street, street number, साथ में जो लोकेशन होती है कौन से प्लेस पे, वो सारी चीज़ें करके हम अपना एक एड्रेस भेजते हैं और वहीं पे एग्जैक्ट कोई पहुंचता है तो वहाँ से आपका वो एग्जैक्ट लोकेशन होती है और लैंडमार्क्स होते हैं, अगर किसी को नहीं पता होता तो हम लैंडमार्क्स दे देते हैं, राइट। तो इसी तरीके से हमारे इंडिया की भी कोई लोकेशन होगी, तो कभी भी किसी कंट्री की जब लोकेशन को लोकेट करना होता है तो उसके लिए चाहिए होते हैं लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, राइट। क्या चाहिए होते हैं? लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड से किसी भी स्टेट, कंट्री, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन अगर बतानी हो तो वो मिलते हैं हमें लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड से। ओके, तो चलिए डिस्कस करते हैं। India is a vast country, India एक बहुत बड़ी कंट्री है, lying entirely in northern hemisphere, पूरे तरीके से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आती है इंडिया। अगर हम लोग बात करें, देखिए हमारा जो ग्लोब अगर हम देखते हैं, अगर हम अपने ग्लोब को देखें तो वो क्या है, वो एक स्फेयर है, एक थ्री डी मॉडल है, स्फेयर होता है। अगर उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं तो वो क्या है, हेमिस्फेयर होता है, हाफ हाफ स्फेयर, ठीक है। तो इसी तरीके से ये है हमारा ग्लोब, राइट। अगर हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ये है हमारी इमेजिनरी लाइन इक्वेटर, राइट। ये जितनी भी लाइंस है हमने अपने कन्वीनियंट के लिए इसमें ड्रॉ कर रखी है, ये सारी जो है इमेजिनरी लाइन है, चाहे ये ऐसे स्लेंट में है, सॉरी लॉन्ग है, चाहे ये लेटी हुई लाइंस है, ये सारी जो है इमेजिनरी लाइंस है। अब देखिए ये है हमारे बीच में, अगर हम इस लाइन को देखते हैं, ये देखिए ये है हमारा इक्वेटर जो कि होता है ज़ीरो डिग्री पे, ठीक है। तो ये जो ज़ीरो डिग्री होता है ये क्या है आपका इक्वेटर, इक्वेटर के ऊपर वाला जो पार्ट है वो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है और ये हमारा सदर्न हेमिस्फीयर है। तो अगर आप देखोगे इंडिया कौन से पार्ट में आ रहा है, अगर हम देखें तो ये ऊपर की साइड है, तो इंडिया जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का पार्ट है। तो इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में आता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है। अब चलिए ऐसे भी देख लेते हैं, बुक में तो सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात की है। अगर आप देखें तो ये आपका कौन सा साइड है, ये हमारा वेस्टर्न हेमिस्फीयर है, ये हमारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है। तो हम ईस्टर्न वाले पार्ट में आते हैं, ठीक है। तो हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का पार्ट है और ईस्टर्न का भी पार्ट है अगर इस साइड से देखा जाए तो। लॉजिकली आप ध्यान रखेंगे कि हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आते हैं और हम कौन सी साइड में, ईस्ट साइड में, ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, तो अगर आपसे कोई पूछे कि इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में आता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। ओके, तो इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है जो आती है हमारे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब इसका जो मेन लैंड है, मैंने आपको बताया ना, किसी भी चीज़ को लोकेट करने के लिए चाहिए लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स, स्टेट्स के लिए या किसी कंट्री के लिए। तो अगर हम अगर हम लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड बताएंगे, उसका एक्सटेंट बताएंगे, तो एग्जैक्ट हम उसी स्टेट और कंट्री की जो लोकेशन को बताते हैं। तो अगर लैटिट्यूड्स की बात करें, जो लेटी हुई लाइंस होती हैं वो होती हैं हमारी लैटिट्यूड्स। देखिए अगर हम लोग देखें, ये है हमारा ग्लोब, अगर इस पे देखें ये जो लाइन है, ये जो ये लाइंस है हमारी, ये है आपकी लैटिट्यूड्स, ये है हमारी लैटिट्यूड्स। जो पैरेलल लाइन है किसके, इक्वेटर के पैरेलल लाइन से पोल तक पैरेलल लाइंस जो हैं ये है हमारी लैटिट्यूड्स, ठीक है। अप टू द पोल्स ये जा रही हैं, ये हमारी क्या है, ये सारी हमारी लैटिट्यूड्स हैं। ओके, तो अगर आप देखिए कि इंडिया जो है वो कौन-कौन से दो लैटिट्यूड्स के बीच में आता है, तो देखिए हमें यहाँ से ज़ीरो डिग्री दिख रहा है, फिर आपको फिफ्टीन डिग्री दिख रहा है, फिर थर्टी डिग्री। देखिए यहाँ पे वन टू थ्री ये सब भी होते हैं बीच में। तो इंडिया जो है यहाँ से अगर हम देखें कौन से लैटिट्यूड में है, eight degree four minute north. हमने अभी देखा था हम कौन सी साइड में, नॉर्थ में है, तो इसलिए यहाँ पे नॉर्थ लिखा गया है। Eight degree four minute north. अगर नीचे होता तो साउथ लिखा जाता। तो हम कौन से लैटिट्यूड्स पे आते हैं, एट डिग्री फोर मिनट से थर्टी सेवन डिग्री। देखिए ये थर्टी है, उसके ऊपर thirty one, thirty two, thirty three, तो यहाँ पे thirty seven degree six minute north. तो कौन से दो लैटिट्यूड्स के बीच में इंडिया आता है, eight degree four minute north से thirty seven degree six minute north latitudes के बीच में है इंडिया। अगर हम बात करें, ये है लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है, ये जो लाइंस है हमारी, ये क्या है, जो साउथ पोल से नॉर्थ पोल को कनेक्ट करती है, नॉर्थ पोल से साउथ पोल को आप बोल ले, तो ये जो हमारी इमेजिनरी लाइंस है, ये हमारी लंबी लंबी जो लाइंस है, ये है हमारी लॉन्गिट्यूड, राइट।
तो ये सारी क्या है हमारी, ये है हमारी लॉन्गिट्यूड, ये लाइन्स है हमारी लॉन्गिट्यूड। ओके, तो अगर हम लोग यहाँ से देखें, अब ये है इंडिया, तो इंडिया कौन कौन से दो लॉन्गिट्यूड्स पे लोकेट करता है वो देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ से 68 डिग्री, 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट, मैंने अभी आपको समझाया था। अगर ऐसे देखें हम लोग, ये इसको सेंटर लें, ठीक है, स्टैंडर्ड ये प्राइम मेरिडियन है हमारी, तो इधर से अगर देखें तो ये वाला पोर्शन ईस्ट है और ये वाला वेस्ट है। तो सिर्फ हम इसीलिए लिख रहे हैं 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट। मैं दोबारा से आपको बताऊंगी, राइट। तो अगर हम लोग देखें इस मैप पे इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में आता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है। लैटिट्यूड, भाई इंडिया की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, फटाफट लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड हम बता देंगे उसके। लैटिट्यूड्स की अगर हम बात करें तो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ। अगर हम यहाँ से लॉन्गिट्यूड की बात करें तो 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेके 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट, इन सब लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के बीच में यहाँ पे लोकेट करता है हमारा इंडिया, ठीक है। तो अगर आपसे कोई भी लोकेशन से की बात पूछे तो आप फटाफट लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड बता दीजिए, तो आप इंडिया की एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो बता देंगे। क्लियर है आप सबको? देखिए दोबारा से इसको देखते हैं मैप पे। ये है हमारा इंडिया का मैप, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ, ये देखिए लिखा भी हुआ है 68 डिग्री, 68 डिग्री, ये मेन लैंड है इंडिया का, मेन लैंड है पूरा। 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट, मैंने बताया ना इधर से अगर हम देखें तो ये वाला साइड है ईस्ट, 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट और 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक हम लोग हैं। और इधर अगर हम लोग देखें यहाँ पे नीचे जो है इंडिया का सबसे टॉप पार्ट, ठीक है, वहां से लेके यहाँ तक देखेंगे तो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ। तो आप बहुत अच्छे से किसी को आप अपने इंडिया की लोकेशन बता सकते हैं, भाई यहाँ पे रहते हैं हम लोग, ठीक है, हम किसी के साइड में नहीं रहते, ऐसे लैंडमार्क्स नहीं देने, आपको एग्जैक्ट लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड बताएंगे तो आप एग्जैक्ट इंडिया की लोकेशन बता सकते हैं।
उसके बाद अगर हम देखते हैं तो देखिए the main land extend between, जो इंडिया का मेन लैंड है पूरा, किस किस के कौन कौन से लैटिट्यूड्स के बीच में, 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ। अगर हम लॉन्गिट्यूड की बात करें तो 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट। क्लियर? ओके, चलिए आगे अगर हम लोग देखते हैं द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये है हमारा इंडिया और ये है हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। भाई हमारे जो इंडिया को बीचों बीच जो लाइन के, जो दो पार्ट्स में डिवाइड करती है वो है हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये है हमारी एक लाइन ट्रॉपिक, ये भी एक इमेजिनरी लाइन है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। कौन सी ऐसी लाइन है, आपसे पूछा जाए कि कौन सी ऐसी लाइन है जो पास इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में, कौन सी इमेजिनरी लाइन है जो इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में, दो बराबर भागों में बांट रही है? भाई tropic of Cancer, tropic of Cancer वो इमेजिनरी लाइन है जो इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है और ये इंडिया की एट स्टेट्स में से पास होती है। ठीक है, इंडिया की एट स्टेट्स में से पास होती है। द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, देखिए द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो 23 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ है, डिवाइड करती है हमारी कंट्री को ऑलमोस्ट दो बराबर भागों में बांटती है। ठीक है, country into almost two equal parts, दो बराबर भाग में। आपसे क्वेश्चन आ भी सकता है वन मार्क में, भाई कौन सी ऐसी लाइन है या कौन सी इमेजिनरी लाइन है जो इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है? द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, और वो इंडिया की एट स्टेट में से पास होती है। ये इंडिया की एट स्टेट्स में से पास हो रही है। कौन कौन सी एट स्टेट है? तो देखिए गुजरात हो गया आपका, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, भूलना नहीं है, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। ठीक है, तो ये जो है आपकी एट स्टेट्स में से पास हो रही है। कौन कौन सी एट स्टेट्स है हमारी? गुजरात है हमारा, राइट, फिर राजस्थान है, फिर आपका मध्य प्रदेश है, साथ में आपका छत्तीसगढ़ है, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, राइट, और हमारी एट स्टेट में से पास होती है। तो अभी तक हमने देखा कि इंडिया जो है हमारा बहुत बड़ी सी एक कंट्री है जो एक एंशिएंट सिविलाइजेशन, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका पार्ट है, राइट। अगर हम इंडिया के एग्जैक्ट लोकेशन की बात करें, लोकेट करें, तो इंडिया के लैटिट्यूड जो है 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक है। अगर हम लॉन्गिट्यूड की बात करें तो 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेके 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक इंडिया फैला हुआ है। ये देखिए, राइट। तो ये हमने अभी डिस्कस किया था। उसके साथ जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। तो ये था आपके इंडिया का हमारा लोकेशन। नेक्स्ट है हमारा to the south east, south east of the mainland lie the Andaman and Nicobar Island, right, and the Lakshadweep Island in the Bay of Bengal and Arabian Sea. तो देखिए ये क्या बोल रहे हैं, अगर हम इसको इंडिया के मैप से समझें तो अगर मैं इंडिया को इस तरीके से ड्रॉ करती हूँ तो देखिए ये है हमारा नॉर्थ, डायरेक्शन वाइज देखें हम, ये है हमारा साउथ, नीचे तक है ये, ये है हमारा वेस्ट और ये है ईस्ट, राइट। तो इन्होंने बोला साउथ और ईस्ट के बीच में क्या है हमारा साउथ ईस्ट, ये पोजीशन कौन सी है हमारी साउथ ईस्ट, और साउथ ईस्ट में यहाँ पे ये जो आपको डॉट्स दिख रहे हैं नीचे तक आगे तक है, ये यहाँ पे है हमारा अंडमान एंड निकोबार। अगर ये इंडिया का, ये इंडिया का मेन लैंड है, अगर हम लोग देखें ये हमारे इंडिया का मेन लैंड है, राइट, ये पूरा मेन लैंड है नीचे तक, ओके। तो ये जो पूरा मेन लैंड है इसके जो साउथ ईस्ट में अगर हम देखते हैं तो हमारे पास एक आइलैंड ग्रुप है जो कि है अंडमान एंड निकोबार, जो कि हमारा बे ऑफ बंगाल में। तो साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर हम लोग देखते हैं, ये साउथ और ईस्ट के बीच में साउथ ईस्ट डायरेक्शन में हमारे पास एक आइलैंड है। कौन सा आइलैंड है? Andaman and Nicobar group of islands है हमारे पास। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे इस साइड में अगर देखें, ये है हमारा अरेबियन सी, राइट। अगर हम देखें तो ये है हमारा अरेबियन सी, और अरेबियन सी में यहाँ पे नीचे की साइड है हमारा लक्षद्वीप आइलैंड। अरेबियन आइलैंड में, अरेबियन सी में नीचे की साइड पे हमारे पास लक्षद्वीप आइलैंड है हमारा, सॉरी, ठीक है। तो अगर हमने देखा इंडिया के मेन लैंड से साउथ ईस्ट डायरेक्शन में कौन सा आइलैंड है, Andaman and Nicobar. Arabian Sea में नीचे कौन सा आइलैंड है हमारा, लक्षद्वीप आइलैंड, ओके। तो ये स्टेट करती है लाइन, क्या बोल रहे हैं, to the south east of the mainland, south east of the mainland में है Andaman and Nicobar island and the Lakshadweep island है कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल में तो है हमारा अंडमान एंड निकोबार, और अरेबियन सी में है हमारा लक्षद्वीप आइलैंड, ठीक है। तो ये था हमारे इंडिया का लोकेशन। डू यू नो एक पॉइंट है हमारा, उसमें हमें दिया जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है, अगर मेन लैंड से हट के देखें जो इंडिया का पूरा सदर्न मोस्ट पॉइंट था एक इंदिरा पॉइंट 2004 के सुनामी में जो है वो सबमर्ज हो गया था। जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का वो कौन सा पॉइंट था, इंदिरा पॉइंट था, वो सबमर्ज हो गया था जब एक सुनामी आया था, कब, 2004 में।
With this end of today's session, right? आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं, कहाँ पर देख सकते हैं? यूट्यूब पर देख सकते हैं, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर देख सकते हैं। हमारे को आप फॉलो कर सकते हैं कहाँ कहाँ पर? YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे यहाँ पर E-books एंड E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारी जो टॉप कोर्सेज है वो है English and Hindi medium, CBSE, Delhi board, Bihar board, UP board, MP, Rajasthan, ये सारे बोर्ड्स जो है हमारे यहाँ पढ़ाए जाते हैं। वैदिक मैथ्स जो है वो भी पढ़ाया जाता है। Crash courses and spoken English के कोर्सेज भी हमारे पास अवेलेबल है। With this end of today's session, I hope you like today's video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.